अब जो एक बहुत ही इंपोर्टन वीडियो लेकर आयों आप सब के लिए तो वह सारे स्टुडेंट्स जो की आंसर शीट की फोटो कॉपी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं इस वीडियो में आपको कंप्लीट इंफ्रमेशन मिल जाएगी कि किस तरीके से आप अपने इगन साथ आपको बता दूँ बहुत सारे बच्चों की क्वरीव थी कि किस तरीके से वह अपने आइडी कार्ट की फोटो कॉपी या फिर आइडी कार्ट स्कैन करके अटैच कैसे गरें अपने फोटो कॉपी के लिए अप्लाई करते टाइम पर तो आल लेट यू नो अबाउट पर्टिकिलर एसपेक्ट अब थोड़े दिन पहले तक इगनु ने आपका ये आप्षिन प्रोवाइड नहीं किया था तो बहुत सारे बच्चों ने अपने फोटो कॉपी के लिए अप्लाई कर दिया था अभी वो सारे स्टुडेंट्स जिन्होंने फोटो कॉपी के लिए अप्लाई किया हुआ है तो उन्साब को बता दूं कि आपको फोटो कॉपी अगर अप्लाई की है तो अपने ID कार्ट की आपको स्कैन कॉपी अटैच करनी पड़ेगी अदर्वाइज आपकी जो फोटो कॉपी होगी अंसर शीट की वो एकनु की तरफ से प्रवाइड नहीं ओफिशिल वेबसाइट पर हूँ आप देख सकते हैं और यहां पर आपको कहां जाने तो थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कीजेगा स्क्रॉल डाउन करते ही एकनुने अलर्ट के टैब में आपका मेंजिन किया हुआ है ओनलाइन एप्लिकेशन फॉर एवालुएशन और फोटो हुआ है उससे 45 डेज की विदे नहीं आप अप्लाई कर सकते हैं 40 फोटोकॉपी के लिए अदर्वाइस आपकी फोटोकॉपी के लिए नहीं कर पाएंगी तो ध्यान रखिएगा तो यहां पर आपको डिकलेरेशन का चेक बॉक्स से हाइलाइट किया हुआ है उस पर आपको रिजल्ट अली डिकलेरेशन है जो कि अपका पॉसिबल नहीं है तो इस ऑप्शन को कैंसल कर दीजिए रिवालुएशन या कॉपी आप स्क्रिप्ट यह ऑप्शन आपको अल्रेडी सेलेक्टेट होगा और यहां पर एक नोट आया है डियर लर्न काइंडी अप्टेट और इगनु आइडी कार्ड इफ यू अप्लाइड फॉर फोटो कॉपी ऑप आंसर स्क्रिप्ट तो यह ऑप्शन आपका कुछ दिनों पहले तक एगनु की तरफ से प्रोवाइड नहीं किया गया था बट अब यह ऑप्शन आपके पास अवेलिबल है तो उन सारे को भी बता देता हूं तो सबसे पहले अन्रोल्मेंट नंबर और प्रोग्राम कोड हम सेलेक्ट कर लेते हैं तो प्रोग्राम कोड आपका हम सेलेक्ट करते हैं आप है मैं यह डीटेल्स पूट कर रहा हूं आप अपना जो अन्रोल्मेंट नंबर है और आपका जो कोर्स कोड रहा है या प्रोग्राम कोड है उसको यहां पर बूट किजेगा और इसके बाद क्लिक करें व्युम्म 好 4 नक उल्ए UC मुजिप सेगे तो अपकी सब्जू होगा अपकर लिचा का जै क जये पर हम IBO 1 के लिए अप्लाई करना चाहेंगे तो IBO 1 के लिए अपका अप्लाई करते टेम पर क्या करना है तो पहले हाँ पर एक note है वो पढ़ लीजे request for evaluation and copy of answer script students can apply for multiple courses please select course code from drop down list then fill details after that click on add request button follow same steps for adding other courses then click save and payment button तो कुछ नहीं मैं आपर बता देता हूं आपको जो भी subject का photocopy evaluation कराना है आप click कर दीजे इस पर और add कर दीजे request ठीक है अब क्या आप लाई करना चाहते हैं वह आप select कीजिए आपको दोनों के लिए करना है तो create करेंगे यहां पर हम उसको करेंगे और और request करेंगे copy of answer script यहां पर add request कर देंगे और add request करते ही एक बार आप देख सकते हैं तो आपको यहां पर हमने अपने subject select कर लिए हैं तो आपको क्या करना है अपना यहां पर upload कर देना तो choose file पर आप जैसे क्लिक करेंगे आपको option आएगा कि कहां से आपको select करना है तो अपना जो ID card है उसको choose कीजेगा upload पर click कर दीजेगा और save and payment की बटन पर click कर दीजेगा आप देख लीजिए अगर मैंने file select नहीं करी तो page पर आज आएगा कि paid amount और paid amount के बाद आपका same option मिलेगा upload documents का तो आप उस पर जाकर same choose file कीजेगा upload कीजेगा and upload पर click करने के बाद आपको submit कर देना है submit करते ही आपका successful का message आ जाएगा and इससे आपको पता चल जाएगा कि आपका जो id card है वो upload हो चुका है and उसके बाद without any attention wait कर सकते हैं आपने एगनू के answer sheet की photocopy के लिए photocopy आपके address पर एगनू की तरफ से provide की जाएगी तो जो भी आपका registered address है ध्यान रखेगा वो correct हो और वहां पर आपको एगनू की तरफ से जो id आपकी copy होगी photocopy answer sheet की वो provide कर दी जाएगी and इसके लावा guys आपकी कोई query हो question हो आप मुझे comment करके पूछ सकते हैं I'll be glad to assist you with the information that you're looking for and video अच्छी लगी हो तो like करना मत भूलेगा और जितना होसा कि अपने दोस्तों के साथ इसको share कर दीजे ताकि उनको भी information मिल जाए कि किस तरीके से उन्हें photocopy के लिए apply करने और किस तरीके से अपने id card को attach करना है id card का size reduce करने के लिए guys आप एक काम कर सकते हैं reduced photo size एक app है अप play store से जाकर download कर सकते हैं या फिर कोई और आप देख लीजेगा जो की photo edit करने के लिए आपका use की जाथ ही है आप use कर रहे हैं तो से के थूँ अपना जो size होगा id card का उसको reduce कर लीजेगा और किस तरीके से आपका id card download करना है अगर आपको उस पर भी एक video चाहिए तो आप मुझे comment के दूँ बता दीजेगा I'll let you know how to download your id card okay so thank you so much for watching this video and have a good day bye bye